ग्रामीण swayamsahaytasamuh की महिलाओं से लगभग आठ लाख रुपए की ठगी की गई। आज के इस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाले हैं, खास जानकारी। इस वीडियो को हर एक samuh की बहन को देखना चाहिए, दीदियों को देखना चाहिए कि किस तरीके से महिलाओं को बेवकूफ़ बनाया जाता है, ठगी का शिकार बनाया जाता है और महिलाएँ बन भी जाती हैं। सभी नहीं बनती हैं, लेकिन हाँ जो कम पढ़ी लिखी हैं वो झांसे में आ जाती हैं। आज के इस वीडियो में आपको बहुत ही खास जानकारी देंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। चैनल पर जो लोग पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर करना ना भूलें।
swayamsahaytasamuh के नाम पर आठ लाख की ठगी का की swayamsahaytasamuh के नाम पर बहुत बड़ी ठगी की जा चुकी है, वो भी लगभग आठ लाख रुपयों की। आप सभी को बता दें, पूर्वी पंचायत की महिलाओं से swayamsahaytasamuh के नाम पर ठगी किए जाने का मामला उजागर हुआ है। होसीर निवासी अमन कुमार वर्मा व अन्य महिलाओं ने लक्ष्मी देवी पर विभिन्न तरह का प्रलोभन देकर लगभग आठ लाख रुपए की ठगी करने का मामला गोमिया थाना में दर्ज कराया। कहा कि लक्ष्मी देवी के पास महिलाएँ जब पैसा मांगने जाती तो वह टाल मटोल करती रही। महिलाओं ने बताया, उन सभी ने यह पैसा फाइनेंस कंपनियों से उठाकर दिया है, जो अब उनके लिए जी का जंजाल बन चुका है। कहा कि पैसा मांगने को लेकर गाँव में ही कई बार बैठक की गई, लेकिन बैठक में भी सिर्फ टाल मटोल किया जाता है, तब जाकर थाना में शिकायत किया गया।
तो हम आप सभी को बता देना चाहेंगे कि ये ठगी कैसे हुई है। लगभग क्या होता है ना कि जिससे samuh के नाम पर या samuh को नौकरी देने के नाम पर, samuh को रोज़गार देने के नाम पर गांव-गांव लोग घूमते हैं और कुछ महिलाओं को भी वो अपने साथ ले लेते हैं झांसे में लाने के लिए। चलो महिलाएँ हैं तो महिलाओं को समझाएँगी तो वो समझ जाएँगी। वो ये बोलेंगे आपको कि हम, हमको ब्लॉक से भेजा गया है, ऐसा है वैसा है और हमको, हम आप सभी को रोज़गार दिलाएँगे, आप लोग इतने इतने रुपए जमा कर दीजिए। कोई कहेगा पाँच हज़ार जमा कर दीजिए, कहीं कहते हैं दस हज़ार जमा कर दीजिए, एक हज़ार जमा कर दीजिए, आपको इतनी नौकरी मिलेगी और इतना रुपए आपको दिया जाएगा। आपको लालच दे दिया जाता है कि बीस तीस हज़ार रुपये आपको हर महीने मिलेंगे, तो महिलाएँ झांसे में आ जाती हैं, तो कुछ पैसे के चक्कर में अपना लाखों का नुकसान कर लेती हैं। ऐसे ऐसे करके महिलाओं को रोज़गार नौकरी देने के नाम पर पैसे वसूले गए, उनसे लिए गए कि हाँ आपको इतने दिन में नौकरी दिन में नौकरी दी जाएगी और वो पैसा आपसे ले लिया जाता है। पैसा लेने के बाद क्या होता है कि वो फ़रार हो जाते हैं और आप फिर ढूंढती फिरेंगी, क्योंकि उन्होंने आपको जो आईडी कार्ड वगैरह जो भी दिखाया रहेगा वो रहेगा फ़र्जी, उनका असली नाम नहीं रहेगा, असली असली आईडी नहीं रहेगी, बस वो अपनी फ़ोटो लगा करके आपको दिखा देते हैं देखिए हाँ हम यहाँ से आए वहाँ से आए। जब भी आपको हम बता दें, आपको जागरूक करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि आप इतनी महिलाएँ फंस चुकी हैं, लगभग आठ लाख रुपए का नुकसान हो गया, तो इसकी भरपाई तब तो नहीं ही होनी, वो मिलेंगे तब ना। उन्होंने जब आईडी कार्ड ही अपना गलत बताया है तो लोग उनको कहाँ ढूंढे जाएँगे। ऐसा नहीं है वैसे
अब सरकार प्रयास करेगी तो मिल भी सकते हैं लोग, लेकिन कई मतलब देखिए पैसा तो हाथ से गया ही गया, वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा उसकी कोई गारंटी नहीं है महिलाओं का। इसलिए आपको बता दें, कभी भी आपके यहाँ आपके गांव में कोई भी आता है नौकरी देने के नाम पर, रोज़गार देने के नाम पर, बिल्कुल भी उनको, उनके ऊपर आपको विश्वास नहीं करना है, ठीक है। वो बोल रहे हैं ठीक है, उनकी बात को सुन लीजिए, हो सके तो उनकी वीडियो बना लीजिए, ऑडियो रिकॉर्ड कर लीजिए, या अपने ब्लॉक में डायरेक्ट संपर्क कर लीजिए पहले कि सर ऐसी ऐसी बात है कि आपने किसी को भेजा है, तो सर सर खुद ही बताएंगे कि हाँ हमने भेजा है कि नहीं भेजा है या फर्जी है वो क्या है। उसके बाद ही विश्वास करके आपको जो करना है कीजिए। क्योंकि समूह में अगर आपको कोई नौकरी या रोज़गार दिया जाएगा तो उसके लिए आपसे रुपए नहीं लिए जाते हैं कि पैसा लेकर के, जैसे सरकारी नौकरी थोड़ी है कि सॉरी प्राइवेट नौकरी थोड़ी है कि पैसा दो उसके बाद आपको नौकरी मिलेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो पैसा आपको एक रुपये भी नहीं देना है कहीं पर। नौकरी और रोज़गार के लिए आपको सरकार फ्री में नौकरी रोज़गार देती है और उन लोग, ऐसे लोगों के ऊपर बिल्कुल भी विश्वास ना करें और एक बार ब्लॉक में पहले ज़रूर संपर्क कर लें। बाकी आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें ताकि और लोग भी जागरूक हो सकें। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। Thank you.